नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। मैं राठौड़ फ्रॉम दिल्ली। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Atomy के बारे में। जैसा कि जितने भी लीडर्स हैं हमारे all over India world, Atomy के बारे में जैसे आप सुनते हो, Atomy के बारे में आप प्रोफाइल बताते हो, बैकग्राउंड बताते हो, हिस्ट्री बताते हो, Atomy की जो बैकअप कंपनी है कौन सी है आप डिस्कस करते हो, कैरी के बारे में, कोलमार के बारे में, Kolmar BNH के बारे में, ठीक है। तो जो भी हम Atomy के बारे में फर्स्ट इन्फॉर्मेशन देते हैं किसी भी नए कैंडिडेट्स को, नए लीडर्स को जो दूसरी कंपनीज़ में काम कर रहे हैं उनको, ठीक है। तो जो दूसरी कंपनीज़ में काम कर रहे हैं लीडर्स, उनको एक तो अवेयरनेस नहीं है Atomy के बारे में, ठीक है। और Atomy की जो बैकअप कंपनियां हैं, Atomy जिनसे कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करती है, कैरी क्या है, किस प्रकार का कैरी का रोल है साउथ कोरिया के अंदर और इंटरनेशनली, ठीक है। Kolmar BNH की कंपनी क्या काम करती है और Kolmar BNH की कंपनी कौन से प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग करती है और कोलमार की BNH company कब से स्टार्ट हुई और उसका Atomy से क्या कनेक्शन है और उससे पहले कोलमार का क्या कनेक्शन है कैरी के साथ, Kolmar BNH के साथ और Atomy के साथ। जो ये बेसिक चीज़ें हैं हम सब आप लोग सुनते हैं, वॉलपेपर्स में देखते हैं और सारी चीज़ें रटी रटाई हम सब लोगों को बताते हैं, डेफिनेटली यही कर रहे हैं। लेकिन कुछ लीडर्स हैं जो दूसरी कंपनीज में काम कर रहे हैं, ठीक है, और उन लीडर्स को सही जानकारी नहीं है Atomy के बारे में। तो ये वीडियो स्पेशली मैं काफ़ी लोगों के रिक्वेस्ट आए हैं मेरे पास, जितने भी हमारे यूट्यूब्स के सब्सक्राइबर्स हैं उनको thanks बोलता हूँ कि आपकी रिक्वेस्ट हमने एक्सेप्ट की और जो जेन्युइन टॉपिक है उसके बारे में हमने ये वीडियो पूरा रिसर्च रिसर्च किया मैंने एक वीक तक कंटिन्यू, ठीक है। और आपको और आपकी पूरी टीम के लिए और जो दूसरी कंपनीज़ के लीडर्स हैं जो Atomy के बारे में जानते नहीं, कैरी क्या करती है, कोलमार क्या करती है, Kolmar BNH क्या करती है और ये सारी कंपनियां Atomy से डायरेक्ट कनेक्टेड हैं या इनडायरेक्टली कनेक्टेड हैं, ठीक है, किस प्रकार से Atomy से इनका रिश्ता है, वो सारी चीज़ें हम अपने आने वाले तीन वीडियोज़ में कवर करेंगे। एक वीडियो में मैं कवर नहीं कर पाऊँगा, तो मैं पार्ट वाइज दो तीन वीडियो इसके ऊपर बना रहा हूँ। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कैरी के बारे में, फिर हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर सिर्फ मैं आपको इतना ही बताऊंगा कि आप अपने लेवल पर गूगल पे जाइए, आपके पास लैपटॉप है, मोबाइल है, जो भी चीज़ें यहाँ पे दिखाई जाती है उनको आप अपने लेवल पर रिसर्च कीजिए, देखिए, पहली चीज़। सेकंड वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैरी और Kolmar BNH का आपस में क्या संबंध है और इन दोनों का ज्वाइंट वेंचर क्या है।
कैरी की जो कंपनी है वो गवर्नमेंट ऑफ साउथ कोरिया के अंडर काम करती है या नहीं करती, इसके बारे में सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। और Kolmar BNH की कंपनी का कैरी से क्या कनेक्शन है और Atomy से क्या कनेक्शन है और साउथ कोरिया के अंदर क्या रोल है Kolmar BNH का और कौन कौन से प्रोडक्ट्स बनाती है, ठीक है। फिर उसके बाद हम कोलमार के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आइए इस वीडियो में मैं डिस्कस करता हूँ कैरी के बारे में। और जो लोग नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर, वो लोग इस वीडियो को प्लीज़ देखिए और अपनी टीम में शेयर कीजिए और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको Atomy से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और सही और सटीक जानकारी और मास्टर क्लास जो हम ले रहे हैं उसकी सही जानकारी आप अपनी टीम को दे सकें, उनको अवेयर कर सकें कैरी के बारे में totally A to Z information. तो आप हमारे इस वीडियो के साथ कंटिन्यू बने रहिए और नेक्स्ट दो पार्ट और लेकर के आऊँगा मैं। तो आपका कैरी के रिगार्डिंग पॉइंट ऑफ व्यू मैं चाहता हूं कि एक एक जानकारी आपको प्राप्त हो जाए हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। और जैसा कि आपको पता है Team Warrior का जो एजुकेशन सिस्टम है, हम जो भी वीडियो यहाँ पर लेकर के आते हैं बिल्कुल मास्टर क्लास और बिल्कुल आर एन डी कर करके मैं वीडियो लेकर के आता हूँ आप सभी के लिए, और आप सभी लोग पसंद करते हो, इसके लिए थैंक यू वेरी मच. और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दूसरी चीज़, जो नए यूट्यूबर्स आए हुए हैं और काफ़ी यूट्यूबर्स मेरे चैनल से वीडियोस कॉपी करके डाउनलोड करके अपने चैनल पे अपलोड कर रहे हैं, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि गूगल एडसेंस सर्टिफाइड है मेरा चैनल यूएसए से स्पेशली, ठीक है। सेकंड चीज़ ये है कि गूगल और यूट्यूब को एक एक एक्टिविटी की जानकारी होती है, कॉपीराइट्स लग जाएगा आपके चैनल के ऊपर। आपने मेहनत करके सब्सक्राइबर्स बनाए हैं सौ, दो सौ, हज़ार, पाँच हज़ार जो भी है, तो आप किसी भी यूट्यूबर्स का वीडियो डाउनलोड करके कॉपी करके अपने चैनल पे कृपया करके अपलोड ना करें, अन्यथा आपका चैनल बैन हो जाएगा और आपको पता भी नहीं लगेगा। तो आपकी मेहनत बेकार ना जाए, आप रिसर्च कीजिए अपने लेवल पे और अच्छे अच्छे वीडियोस बना करके लेके आइए आप Atomy और आपकी पूरी टीम को सहयोग कीजिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम कैरी के बारे में। दोस्तों सबसे पहले आप गूगल पर जाइए, रिसर्च कीजिए, ठीक है। सबसे पहले एनसाइक्लोपीडिया टाइप कीजिए कैरी, और आपको ऊपर की जो टॉप फाइव वेबसाइट्स मिलेंगी उस वेबसाइट के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा। फिर नेक्स्ट जो मेरा वीडियो रहेगा कैरी और कोलमार का जॉइंट वेंचर क्या है और वो किस प्रकार से काम कर रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एनसाइक्लोपीडिया के ऊपर जाएंगे। वेबसाइट का यूआरएल आप देख सकते हैं ऊपर। आपने गूगल सर्च में टाइप किया KAERI Korean atomic research institute, इसका फुल फॉर्म है। जैसा कि ये साउथ कोरिया की कंपनी है, हम सभी लोग बताते हैं, ठीक है। तो इसको जो डिस्कवरी इसकी हुई 1959 में ये कंपनी डिस्कवर की गई, ठीक है। और इसका जो स्टेट है वो डियोजियन है, जो कि साउथ कोरिया के अंदर है, ठीक है। और वहाँ पे इसका जो मेन पर्पस था साउथ कोरिया के अंदर न्यूक्लियर पावर के बारे में रिसर्च करना था, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के ऊपर ये कंपनी बनाई गई थी। इसका जो उद्देश्य था कि साउथ कोरिया को एक न्यूक्लियर पावर स्टेट बनाया जाए और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाए साउथ कोरिया के डेवलपमेंट के अंदर, सिविल एविएशन के अंदर, सिविल जितने भी एनर्जी का जो प्रोग्राम है उन सब के लिए, ठीक है।
सेकंड, आप यहाँ पे बिल्कुल देख रहे हैं जो स्टेट है साउथ कोरिया का डिवीजन, इसके ऊपर भी इंफॉर्मेशन राइट साइड में देख रखे टाइप गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, बिल्कुल यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर रखा है गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। राइट साइड पे आप देख रहे हो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट वो होता है, स्टेट एजेंसी होता है। Just sometimes an appointed commission is a permanent or semi permanent organization in the machinery of government and is responsible for oversight administration of specific। यानी कि जिस प्रकार से इंडिया में इसरो और विक्रम साराभाई इंस्टीट्यूट है जो कि गवर्नमेंट के अंडर काम करते हैं, गवर्नमेंट उनको फंड करती है और रिसर्च आगे बढ़ती रहती है। सेम वे में साउथ कोरिया के अंदर इस कंपनी को, कैरी को government of South Korea fund करती है और जो भी रिसर्च के काम है वो ये आगे बढ़ाते रहते हैं टाइम टू टाइम उन्नीस सौ नाइनटीन फिफ्टी नाइन से दोस्तों, ठीक है। तो ये एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है और इसका जो डायरेक्टर है वो गवर्नमेंट अपॉइंटमेंट करते हैं। जिस प्रकार से इंडिया के अंदर जो सीनियर साइंटिस्ट होता है, सेम वे में कोरिया के अंदर जो सीनियर साइंटिस्ट होगा वो अपॉइंटमेंट किया जाता है। और इसके कुछ साइंटिस्ट नासा की कंपनी में भी काम करते हैं और उसको भी सहयोग करते हैं, ठीक है। तो KAERI just like ISRO and Vikram Sarabhai space centre जो इंडिया में है, डीआरडीओ, इसी प्रकार से वहाँ के गवर्नमेंट के अंडर ये काम करती है और गवर्नमेंट इसको फंड प्रदान करती है जो भी रिसर्च होती है। और फर्स्ट इन्होंने जो रिएक्टर बनाया था वो कनाडा की हेल्प से बनाया था, उसका नाम था HANARO, based on Canadian maple design. और उसके बाद इन्होंने कैरी ने डेवलप किया दुनिया की पहली रेडियो फार्मास्यूटिकल्स मेडिसिन जो कि लीवर कैंसर के लिए काम करती थी, मिलिकन इंजेक्शन, जिसका नाम है मिलिकन इंजेक्शन। ये इंजेक्शन इन्होंने वहाँ पर डेवलप किया था। न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के अलावा ये रेडियो फार्मास्यूटिकल्स के फील्ड में इन्होंने काम करना स्टार्ट कर दिया था 1995 के बाद, और एक रेडियो फार्मास्यूटिकल्स मेडिसिन बनाई थी रिसर्च के साथ जो कि लीवर कैंसर के अंदर काम करती थी। और मिलिकन इंजेक्शन बनाया था इन्होंने जो कि टेक्नोलॉजी डिपेंड करता है कि बायोटेक्नोलॉजी, रेडियो टेक्नोलॉजी, काफ़ी जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है उनके कम्बिनेशन से एक अच्छी रिसर्च करके एक इंजेक्शन बनाया था जो कि बिल्कुल क्लियरली यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, मिलिकन इंजेक्शन। वहाँ से इन्होंने जो हेल्थ सप्लीमेंट्स है उनकी रिसर्च पे कदम रखा था 1995 के बाद, ठीक है, कि धीरे धीरे हम कुछ ऐसी चीज़ें डेवलप करें जो लोगों को हेल्प करें। और फिर उन्होंने K I N S, Korean Institute of Nuclear Safety, ये एक अलग से कंपनी बनाई जो कि कैरी से निकली है वहाँ पे, और ये कंपनी भी गवर्नमेंट के अंडर काम करती है, किन्स, के I N S, किन्स, ठीक है। और उसके बाद काफ़ी दूसरी कंपनियाँ जो निकली, कैपको, के ई पी सी ओ, जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें, जो कि न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के बारे में काम करते हैं, सारी चीज़ें पे काम करते हैं। सेकंड, फर्स्ट विजिट आप कीजिए एनसाइक्लोपीडिया पे, कैरी के बारे में देखिए। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये कैरी की गवर्नमेंट वेबसाइट है दोस्तों। इस पर एक एक मेन्यू के ऊपर आप क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी कैरी के बारे में, कैरी का क्या रोल है। अगर आपको नहीं पता है तो ये वेबसाइट आप देख सकते हैं, यू आर एल में जाइए ऊपर KAERI dot R E dot K R आप टाइप कीजिए, यहाँ पे आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और ये वेबसाइट कैरी की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है।
सेकेंड जो वेबसाइट है आप देख रहे हैं ऊपर, ये PDF है, PDF फाइल जिसको बोलते हैं, यूआरएल आप देख सकते हैं और इसका जो लिंक है आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से भी जा सकते हैं, ठीक है। तो कैरी के बारे में यहाँ पे ए टू जेड इन्फॉर्मेशन है, किस प्रकार से इन्होंने अपने आप को डेवलप किया और ministry of science and technology के अंदर ये काम करती है। जैसा कि बताया जाता है, आपको सही बताया जाता है कि गवर्नमेंट ऑफ साउथ कोरिया की जो ministry of science and tech and ICT है और फ्यूचर प्लानिंग है उसके अंडर काम करती है। और इसमें लिखा हुआ है कि 1959 as one of governmental bodies under ministry of nuclear energy. उन्नीस सौ उनसठ में ये जो मिनिस्ट्री ऑफ न्यूक्लियर एनर्जी थी इसके अंडर ही इसका फॉर्म अप हुआ था, इसके अंदर ये बनाया गया था ministry of foreign nuclear energy, एक governmental bodies under ministry of nuclear energy. जिस प्रकार से गवर्नमेंट होती है उसके अंदर अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, अलग अलग मिनिस्ट्री होती हैं, तो एक अलग से मिनिस्ट्री थी मिनिस्ट्री ऑफ न्यूक्लियर एनर्जी, उसके अंदर उन्नीस सौ उनसठ में इस कंपनी को बनाया गया था, ठीक है। और नेक्स्ट इसका जो मेन फोकस था वो रेडिएशन और रेडियो आइसोटोप्स के ऊपर डिपेंड्स था, construction of nuclear R and D facilities and trainings of man power. तो जो बेसिक फोकस था इसका nuclear radiations, nuclear research, nuclear reactors, उन सब के ऊपर स्टार्टिंग से इसका फोकस था। और काफ़ी इन्होंने काम भी किया है, खुद के बेस पे न्यूक्लियर रिएक्टर्स भी बनाए हैं, कनाडा की भी हेल्प की है, काफ़ी कंट्रीज़ की हेल्प की है, के I N S को इसने स्थापित किया, Republic of Korea Institute of Nuclear Safety, ठीक है, वाज सेपरेटेड फ्रॉम कैरी। तो इस प्रकार से इन्होंने अलग अलग टाइम टू टाइम अलग अलग इंस्टीट्यूट्स ये बनाते रहे, जो कि कैरी का एक बड़ा वर्जन है, ठीक है। और कैरी का जो मेन मिशन है, जैसे कि आप देख सकते हैं, बेसिक इनका जो रिसर्च है वो न्यूक्लियर्स न्यूक्लियर्स के ऊपर है, न्यूक्लियर सेफ्टीज के ऊपर है। और इसके जो आर एन डी एरियाज है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के जो एरिया है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे हैं, ठीक है। रही बात मैन पावर की, तो हम बताते हैं अभी तीन से चार हज़ार इसकी मैन पावर है और इसमें दिखा रखा वन थाउजेंड मैन पावर जो कि स्टार्टिंग की थी। तो अभी इसमें तीन से चार हज़ार साइंटिस्ट हैं। और फाइनेंशियल पावर के बारे में हम दोस्तों बात करें तो government and nuclear R and D fund जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था उसके अंदर इसको मिलता है और इसका स्पेशल बजट भी होता है अलग से कैरी का गवर्नमेंट के फंड से, ठीक है। Financial resources come from the government and from nuclear R and D fund establishment. उन्नीस सौ छियानवे में एक फंड एस्टेब्लिश किया जो कि गवर्नमेंट के अंडर था और वहाँ से भी इसको फंड आता है और गवर्नमेंट से भी इसको फंड आता है, ठीक है। और अदर इश्यूज़ के बारे में ये सारी चीज़ें डिस्कस आप देख सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं और जो लिंक है वो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। तो ए टू जेड जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगी, इसके बारे में आप जानिए, कैरी के बारे में इसका हिस्ट्री जानिए, ताकि आप अच्छे तरीके से आप अपनी टीम को बता पाएँ, ठीक है। नेक्स्ट इसमें जितने भी पॉइंट्स हैं 45 पॉइंट्स हैं, तो मैं आशा करूंगा कि आप सभी लोग इस PDF को देखेंगे, पढ़ेंगे। और यहाँ पे मैं सिर्फ आपको एक रफ़ आइडिया दे रहा हूँ कि हाँ, KAERI South Korea की गवर्नमेंट के अंडर काम कर रही है, गवर्नमेंट इसको फंड कर रही है, फाइनेंस कर रही है, और जितनी जितनी भी चीज़ें हैं आपको अभी तक बताई गई वो सारी चीज़ें सही है, उनका तथ्य है, तथ्यों के आधार पे मैं सारी चीज़ें आपको रख रहा हूँ। और ये कैरी का एनएसटी का वेबसाइट्स है, ठीक है। कैरी के अंदर एक ऑप्शन है एनएसटी, उसके ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे बिल्कुल क्लियर लिखा हुआ है, इसके चेयरमैन है वोन सियोक पार्क, ओके। और ये उन्नीस सौ उनसठ में एस्टेब्लिशमेंट हुई थी, फरवरी उन्नीस सौ उनसठ।
ओके, और ये न्यूक्लियर रिएक्टर्स है, जैसे कि आप देख सकते हैं डिफरेंट काइंड्स की टेक्नोलॉजी ये यूज़ करते हैं, इनके की फंक्शंस, रिसेंट्स अचीवमेंट्स, इनके सारी चीज़ें वेबसाइट्स के ऊपर दी गई हैं। तो और एनएसटी का ये एड्रेस है, ठीक है। नेक्स्ट जो वेबसाइट पे अब बात करेंगे हम कैरी के बारे में, उसमें जितने भी मेन्यूज़ हैं, history and research achievement, missions, vision, contacts, new new future technology, radiation fusion, KAERI news, Korea news, ये सारी चीज़ें आप एक एक मेनू पे क्लिक कीजिए और आपको सारी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलेगी हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और नेक्स्ट जो इसका जो ऑप्शन है, जैसा कि आप देख रहे हैं वेबसाइट के अंदर, ठीक है, एक बार और देखिए, मैं एक मिनट देख रहा हूँ, ठीक है। E news letters, I E A international international agency जो होती है न्यूक्लियर की, जो कि अमेरिका के अंदर है, आई ए ई ए, तो ये कैरी उसके अंडर भी काम करती है। इंटरनेशनल जो एजेंसी है न्यूक्लियर पावर की, अमेरिका की, यूएसए की, जैसा कि आपको पता है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, ठीक है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है आई ए ई, उसके अंडर भी ये कंपनी काम कर रही है और उसके साथ ज्वाइंटली काम कर रही है। बहुत बड़ी बात है दोस्तों, ठीक है। तो कैरी का कितना बड़ा वास्ट एरिया है ये आप देख सकते हैं, प्रैक्टिकली है, मैं कुछ बता नहीं रहा हूँ, बिल्कुल वेबसाइट के ऊपर बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है। और यूएसए में आई ए ई की जो वेबसाइट है ये उसके ऊपर बिल्कुल मेंशन है। दूसरा ये जो दूसरी वेबसाइट है इसके ऊपर कैरी के बारे में सारी चीज़ें हैं, कैरी के सब्जेक्ट वाइज ग्लोबल इवेंट्स भी होते रहते हैं। और लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं सेंटर में कैरी के बारे में पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रखा है। लेफ्ट साइड में जितने भी आप देख रहे हैं इसके जो सेमिनार्स और इवेंट्स होते रहते हैं इंटरनेशनली, और इसके साइंटिस्ट इंटरनेशनली विजिट करते हैं और दूसरी जो कंट्रीज़ है उसमें इवेंट्स वगैरह करते रहते हैं। और ये इस सेंटर के अंदर आप देख रहे हैं, इसके अंदर इसका पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन दिखाई दे देगा आपको, तो इसको भी आप पढ़िए। राइट साइड में ओपन एक्सेस इसके जर्नल्स हैं, जर्नल्स निकलते रहते हैं इसके वहाँ पे साउथ कोरिया के अंदर, अलग अलग टॉपिक पे, अलग अलग टेक्निक पे अलग अलग साइंटिस्ट डिस्कस करते रहते हैं, वो सारी रिसर्च चलती रहती है। और ये सी एस एस की वेबसाइट्स है, इसके ऊपर सारी चीज़ें दिखाई देंगी आपको। तो आशा करता हूँ कि दोस्तों आप अपने बेस पे, जानकारी के बेस पे रिसर्च कीजिए। राइट साइड में जो सर्च है इसके ऊपर आप Atomy टाइप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप Atomy टाइप करोगे तो ये Atomy से किस प्रकार से कनेक्टेड है, Atomy का क्या कनेक्शन है, हमारे आप नेक्स्ट वीडियो में देखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Atomy से ये कनेक्ट किस प्रकार से कंपनी है। कैरी ये गवर्नमेंट रिसर्च कैश IPO है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो ये इस वीडियो में मैं बताऊंगा नहीं आपको, नेक्स्ट वीडियो आप मेरा जरूर देखिए जिसमें मैं बताऊंगा कि कैरी और Kolmar BNH का क्या कनेक्शन है और Atomy से दोनों कंपनियां डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किस प्रकार से कनेक्टेड है।